तो सबसे पहले आज मैं सिलेबस को एक्सप्लेन कर देता हूं। आज की क्लास जो होगी वो मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास होगी। आज ज़्यादा कुछ होगा नहीं पढ़ाई के मामले में, लेकिन यही क्लास जो है आपको आठ नौ महीना तक सिखाएगा सब कुछ, क्योंकि जब तक किसी चीज़ को समझोगे नहीं ना, बिना समझे हुए किसी चीज़ की आप उसको अंदर तक नहीं जा सकते हैं और उसमें सक्सेस भी हासिल नहीं कर सकते हैं। तो मैं एकदम एक कॉमन लेकर के चलता हूं, सारी चीज़ें आप जानते होंगे, फिर भी मैं एक बार आपको कॉमनली बताता हूं, ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लूंगा, लेकिन एक बार मुझे एक्सप्लेन करना जरूरी है। देखिए, किसी भी एग्जाम में चार चीजें आती हैं, मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग और जीके जीएस। किसी भी एग्जाम में आप मोटा मोटी देखोगे, चाहे कोई भी एग्जाम दीजिए, चाहे एसएससी का आप एमटीएस का दे दीजिए, सीएचएसएल का दे दीजिए, cgl का दे दीजिए, सीपीओ का दे दीजिए, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का दे दीजिए, कांस्टेबल इंग्लिश नहीं आती है, यूपी पुलिस के भी वैकेंसी आई है उसमें इंग्लिश नहीं आती है, रेलवे की किसी भी एग्जाम में इंग्लिश नहीं आती है, लेकिन इन तीन के छोड़ करके बाकी सारे एग्जाम में क्या आती है, इंग्लिश आती है। तो मोटा मोटी आप अगर आप देखोगे, अब ध्यान से सुनना, तो वन डे एग्जाम में यही चार चीजें होती है। वन डे एग्जाम में यही चार चीजें होती है, चाहे आप एमटीएस का फॉर्म भर लीजिए, कोई भी एसएससी का फॉर्म भर लीजिए, आप क्या कहते हैं रेलवे का फॉर्म भर लीजिए, बैंक का फॉर्म भर लीजिए, सीपीओ का फॉर्म भर लीजिए, दिल्ली पुलिस अभी हेड कांस्टेबल की वैकेंसी आने वाली है, जैसे ये इलेक्शन हो जाएगा ना, हेड कांस्टेबल, कांस्टेबल की तो निकली है, हेड कांस्टेबल की वैकेंसी आने वाली है अभी तुरंत, मतलब इलेक्शन खत्म होते ही, या हो सकता है नोटिफिकेशन पहले ही आ जाए, तो आने वाली है वैकेंसी, ठीक है। तो मोटा मोटी देखोगे किसी भी एग्जाम में चार चीजें आती है, मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग और जीके जीएस, ये चार चीजें आती है, ठीक है। अब टायर फर्स्ट तो cgl की चर्चा कर लेते हैं, टायर फर्स्ट होती है, टायर सेकंड होती है, चाहे आप सीएचएसएल की ले लो या एमटीएस का ले लो, तो मोटा मोटी सब में लगभग लगभग यही सारी चीजें आती है, ठीक है। वो आपको पहला पेपर जो होता है क्वालिफाइंग होता है, जानते होंगे आप। कभी भी पेपर के नेचर के अकॉर्डिंग स्टडी मत करना, ये सोचना नहीं सोचना कि ये क्वालिफाइंग ही होता है। क्वालिफाई कर भी जाओगे ना, अगर उसमें मार्क्स ज्यादा नहीं होंगे तो आप कभी भी फाइनल लिस्ट में नहीं पहुंच पाओगे, ये ध्यान रखना। अगर आपने पहला पेपर, कुछ बच्चे सोचते हैं कि हम क्वालिफाई करेंगे, थोड़ा ध्यान सुनिए, क्वालिफाई करेंगे, फिर एक पेपर तो और भी तो होता है उसमें ना, होता है कि नहीं होता है। क्वालिफाई करने के बाद भी अगर आपका लेवल अच्छा नहीं है उसमें, तो आप फाइनल लिस्ट में नहीं पड़ जाओगे। पहला पेपर निकालने से आपको नौकरी नहीं मिल जाएगी। कुछ बच्चे सोचते हैं क्वालिफाई करना है, क्वालिफाई कभी भी एटीट्यूड रखो कि हमको मैथ हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे जीके जीएस हो, हमको हंड्रेड परसेंट आना चाहिए। पहले ये एटीट्यूड बनाओ, मेरिट लिस्ट के चक्कर में मत पड़ो, क्वालिफाइंग के चक्कर में मत पड़ो। कुछ बच्चे हल्ला करते हैं, पढ़ना उढ़ना तो होता नहीं है, कुछ बच्चों को देंगे खाली मेरिट लिस्ट, मेरिट लिस्ट कितने की गई है इस बार, मेरिट लिस्ट कितने की गई है, मेरिट लिस्ट के चक्कर में मत पड़िए, वो सरकार का काम है। आपका काम क्या है कि आपको hundred percent math, English, reasoning, GK GS आना चाहिए। तो देखो, अब इसमें मेन जो प्रॉब्लम होती है वो प्रॉब्लम होती है मैथ और इंग्लिश। किसी भी एग्जाम में आपको सबसे ज़्यादा जो कष्ट पहुंचाएगा वो कौन सा पेपर कष्ट पहुंचाएगा? मैथ और इंग्लिश, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं कि रीजनिंग जी के जीएस नहीं पढ़ना है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, पढ़ना आपको सब है, पढ़ना आपको सब है, लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस किस पे रखनी है? मैथ और इंग्लिश पे, क्योंकि ये दो जो पेपर होते हैं वो हार्ड होते हैं। सबसे ज़्यादा आपको परेशानी किस में होगी? मैथ और इंग्लिश में। अब ये देखिए, ये दोनों पेपर तो हार्ड होते हैं। अगर मैथ और इंग्लिश में कंपैरिजन किया जाए कि इनमें से कौन सा ज़्यादा टफ होता है, तो इनमें से ज़्यादा टफ कौन सा होता है? मैथ, क्योंकि ये प्योर वर्किंग पेपर है। और मैं जो आपको बताऊंगा तो अपने दिल से पूछिए आपको सबसे ज़्यादा हार्ड पेपर कौन सा लगता है, अंतरात्मा से दिल से पूछिए क्या आवाज़ आती है? मैथ, मैथ आ जाइए, मैथ। कौन सा हार्ड पेपर आता है? मैथ। मेन प्रॉब्लम होती है, क्यों? क्योंकि आप मैथ को हमेशा ना जड़ से पढ़ना पड़ेगा, हमेशा आपको बेस को कुरेदना पड़ता है। मैथ आप कहीं से पढ़ेंगे सो संभव नहीं है। और इसमें होता क्या है कि नाइन्थ टेंथ तक बच्चे उतना ध्यान देते नहीं है, अगर देते भी हैं उसमें तो होता क्या है कि आप लेंदी मैथ और पढ़ते हैं। टेंथ का एग्जाम दिए होंगे तो उसके दसवीं का बोर्ड दिए होंगे ना, तभी तो यहाँ बैठे हुए हैं, चोरी चकारी करके नहीं ना पास में। <laughs> तो दसवीं का जो एग्जाम दिए होंगे तो मैथ में कितने क्वेश्चन थे, कितने थे मैथ में क्वेश्चन? तीस, पैंतीस, इससे ज़्यादा किसी बोर्ड में नहीं होते हैं, चाहे आप बिहार बोर्ड से होइए, यूपी बोर्ड से होइए या एनसीईआरटी बोर्ड, जिसे भी होंगे। तो कितने? सत्तर क्वेश्चन है दसवीं के एग्जाम में। किस पेपर में, कहाँ से, कौन से में? यूपी बोर्ड में सत्तर क्वेश्चंस होते हैं।
तीस प्रैक्टिकल के मिलते हैं सर।
हाँ, वो प्रैक्टिकल का नहीं वगैरह प्रैक्टिकल, हाँ वो ठीक कह रहा हो, तो प्रैक्टिकल मिला करके ठीक कह रहा हो, लेकिन नॉर्मली जो बिहार मतलब किसी भी बोर्ड का कह रहा है सत्तर, ठीक, ठीक कह रहा है आप, लेकिन पूरा आप नॉर्मली देखेंगे क्योंकि मैक्सिमम हमारा रूल है कि किसी भी बोर्ड में मैक्सिमम थर्टी फाइव से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं हो सकते। सबसे ज़्यादा जो बोर्ड में एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं सीबीएसई बोर्ड में, थर्टी फाइव क्वेश्चंस होते हैं। अब बिहार यूपी में नॉर्मल जो रिटर्न फॉर्मेट होता है वो किसी में पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, किसी में तीस क्वेश्चन आते हैं, किसी में बत्तीस, प्रैक्टिकल वगैरह तो बहुत सारी चीज़ें होती है, वो तो आप कई सेशन होता है उसमें, लेकिन बोर्ड का जो फाइनल एग्जाम होता है उसमें तीस पैंतीस से मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं। तो मान लीजिए एवरेज मान लेते हैं तीस क्वेश्चन मान के, कितने घंटे का समय दिया गया रहता है? तीन घंटे का। एक क्वेश्चन के लिए कितना कितना लगभग समय पड़ता है, ध्यान से सुनना, सात से आठ मिनट। जो क्वेश्चन आप सात से आठ मिनट में कभी सॉल्व किया करते थे, अब उसी क्वेश्चन को वहां कितने समय में बनाना है? तीस सेकंड के भीतर। पांच दस सेकंड तो क्वेश्चन पढ़ने में लग जाएगा। तो वहां पे जो आपने पढ़ा था वो क्या था? लेंदी मेथड। वहां क्या था? एक ट्रेडिशनल मेथड, परंपरा तरह से माना कि पिता की आयु एक्स, पुत्र की आयु वाई, दो पुत्र है तो बड़ा हो गया वाई, छोटा हो गया जेड।
आ, एक बहन है तो सोचते रहिए कि एक्स वाई जेड तो मान लिया, फिर माने क्या चौथे को, ठीक है ना। तो वो एक लेंदी मेथड होता है। यहाँ पे आपको क्या चलना है, स्मार्ट सॉल्यूशन लेना है आपको। यहाँ पे आपको स्मार्ट सॉल्यूशन लेना है, पूरे कॉम्पिटिटिव एटीट्यूड बनाना है यहाँ पे, ठीक है। आपको कोई भी क्वेश्चन स्मार्टली हैंडल करना पड़ेगा, वहां पे लेंदी मेथड नहीं चलेंगे, ट्रेडिशनल मेथड नहीं पढ़ेंगे, कोई बात नहीं, कोई नहीं, ठीक है, शॉर्ट चीजें चलेंगे। कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे सेकेंडों में सॉल्व करने का हमारा एक एटीट्यूड बनेगा, ठीक है। सेम क्या होता है इंग्लिश, इंग्लिश भी वही है। इंग्लिश को भी आपको क्या करना पड़ेगा, जड़ से पढ़ना पड़ेगा। इंग्लिश में भी क्या होता है कि आप चाहेंगे ना कि हम डायरेक्ट टेंस पढ़ लें, कभी टेंस नहीं पढ़ पाओगे। पहले क्या पढ़ना पड़ेगा आपको, नाउन। पहले आपको ए एन यूज पढ़ना पड़ेगा, ध्यान सुनना, प्रोनाउन पढ़ना पड़ेगा। आप मैथ और इंग्लिश में प्रॉब्लम क्या है कि हमेशा इसको क्या लेना पड़ता है, बेस को लेना पड़ेगा। लेकिन हिस्ट्री ज्योग्राफी जीके जीएस में क्या है, जहां से पढ़िए। आपको है कि हम मुगल वंश पढ़ते हैं तो मुगल वंश पढ़िए, मुगल वंश समझ में आ जाएगा। आपको लगता है कि हम गौतम बुद्ध का पढ़ना चाहते हैं तो गौतम बुद्ध पढ़िए तो गौतम बुद्ध आ जाएगा। जहां से पढ़ेंगे वो समझ में आने लगेगा। लेकिन जो चाहेंगे कि हम मैथ में सीधे परसेंटेज पढ़ लेंगे तो नहीं समझ में आएगा, क्योंकि परसेंटेज के लिए पहले क्या आना चाहिए, एवरेज। एवरेज को समझने के लिए पहले क्या आना चाहिए, रेशियो एंड प्रोपोर्शन। इसको समझने के लिए क्या आना चाहिए, पहले बेसिक मैथ, पहले बेस अच्छा होना चाहिए, तभी इस पे बनेगा। समझ रहे हैं? Are you getting my point what I am trying to say, is it clear? समझ रहे हैं कि नहीं? सिलेबस है, समझ लेना। किसी भी चीज को सोचना और किसी भी चीज को करना दोनों अलग अलग चीजें होती है, है ना। चलो आपने सोचा एक सेकेंड के लिए कि चलो हम ताजमहल देख के आते हैं, चलो ताजमहल छोड़ो, ताजमहल पता है कि आगरा में है। आपने सोचा कि हम रानी की महल देख के आते हैं, या आपने सोचा कि रानी की महल देख के आते हैं, तो क्या सोचे ही या सीधे बैग उठा के ट्रेन पकड़ लोगे? बैग उठा के ट्रेन पकड़ोगे डायरेक्ट? क्या करोगे पहले? आप सोचे हैं कि रानी की, तो पहले सोचेंगे कि रानी की महल है कहाँ। क्या तरीका होता है, रानी की महल है कहाँ, अभी है कहाँ तो कितना किराया लगेगा, जाने का क्या क्या साधन है, कैसे कैसे वहां जा सकते हैं। अब वहां देखेंगे होटल कहाँ कहाँ है, वहां पे घूमने वाले और भी कौन सी चीजें हैं। आपने सिर्फ सोचा कि हमको रानी की महल देखना है, है ना। अब उसकी चीजें जो होती है वही तो आपने अभी क्या सोचा है कि हमको कोई जॉब लेनी है, एसएससी की तैयारी करनी है या रेलवे की तैयारी करनी है, यूपी पुलिस का, आपने ये सोचा है। अब इसको करने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा वो आपको जानना बहुत जरूरी है, तभी ना मिलेगा आपको। तो सोचना और करना दोनों अलग अलग चीजें होती है ना, ठीक है। तो ये जो पेपर होते हैं ये वर्किंग पेपर होते हैं, पढ़ना आपको सब है। आज के डेट में अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो सारी चीजें बेस्ट होनी चाहिए, पहले बता देता हूँ। किसी चीज को हल्के मत लेना, चाहे मैथ हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे जीके जीएस हो, सबको मन लगा के पढ़ना। हाँ, इसमें ये क्या होता है, ये दोनों इजी सेक्शन में आते हैं, आप इसको थोड़ा कम भी समय दोगे, एक बार आप जीके जीएस पढ़ लोगे या एक बार रीजनिंग पढ़ लोगे, दोबारा आपको पढ़ने का मन नहीं करेगा अगर ईमानदारी से। लेकिन मैथ इंग्लिश हमेशा डर बना रहेगा आपको, आपको लगेगा कि जब तक सिलेक्शन नहीं होता है तब तक मैथ इंग्लिश पढ़ते रहते हैं, रिवाइज करते रहते हैं। ये बात आई समझ में, ठीक है। घर में कभी देखते होंगे ना अपनी मम्मी की अपनी बहन को, रोटी रोज बनती है तो रोटी में कभी गड़बड़ी नहीं होगी, ध्यान से सुन लेना। रोटी रोज बनती है, चावल रोज बनते हैं, सब्जी रोज बनती है। देखोगे ना मम्मी बहुत एक्सपर्ट होगी, पूछना मम्मी से आप, एक्सपर्ट होगी, तुरंत पाँच मिनट में दस रोटी बना के छोड़ देंगे और रोटी में कभी गड़बड़ी नहीं होगी। लेकिन घर में कभी ना मटर पनीर महीने में एक बार बनता है या हफ्ते में एक बार बनता है। देखो ना कभी कभार मटर पनीर बहुत अच्छा होगा, कभी कभार देखना मम्मी से भी गड़बड़ा आता है, मटर पनीर नमक ही ज़्यादा पड़ गया, आज मजा नहीं आ रहा है। क्यों? क्यों? क्योंकि मटर पनीर में गैप होता है, महीने में एक बार बनता है। कभी चिकन बना रहे हैं, चिकन खा रहे हैं, चिकन, मछली खा रहे हैं, मछली, उसमें गड़बड़ी होने के चांसेज ज़्यादा होते हैं। लेकिन जिस चीज़ को आप रोज बनाओगे उसमें परफेक्शन हमेशा क्या रहेगा, बना रहेगा। तो मैथ और इंग्लिश प्रैक्टिस चीज़ होती है, ये रोटी सब्जी समझ लो, ये रोज की चीज़ें हैं। जितना इसमें पढ़ोगे, जितना बनाओगे, उसमें निखार आएगा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो मेन प्रॉब्लम आती है वो किस में आती है, मैथ और इंग्लिश में भी किस में आती है, मैथ में आती है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है भैया। अगर सिलेक्शन लेना है ना हिंदुस्तान में, कोई भी जॉब चाहिए तो आपको मैथ और इंग्लिश बेस्ट रखना पड़ेगा। और मैथ इंग्लिश जैसे ही आपके अच्छे हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली आपकी रीजनिंग और जीके जीएस अच्छी हो जाएगी। इसका मतलब है कि आप पढ़ने वाले छात्र हैं, आप पढ़ने वाले छात्र हैं, क्योंकि मैथ इंग्लिश जब आपने अच्छा कर लिया है तो रीजनिंग जीके जीएस आपसे अच्छा हो ही जाएगा। सीधी सी बात है, क्योंकि मैथ इंग्लिश कवर करने का मतलब है ना कि आप पढ़ने वाले छात्र हो। जब इतनी मेहनत कर रहे होती तो बहुत छोटी चीज़ है। आई बात समझ में? तो इसमें क्या होता है, अभी जो अपडेट सिलेबस किया गया आप जानते होंगे, मैथ में एक पार्ट होता है, मैथ में एक पार्ट होता है, अभी बेसिक मैथ शुरू किया है इसके अंदर, जो मैंने जो बच्चे कुछ लिए होंगे, मैंने पहले भी चर्चा भी की थी, पढ़ाया भी था। तो पहले आपको जो बताता हूँ, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, अब ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, बाकी आपको कोई डाउट हो तो मुझे ज़रूर पूछ लेना आप, ठीक है। मैथ के दो पार्ट हैं, एक है एलिमेंट्री मैथ, एलिमेंट्री मैथ मतलब सामान्य गणित, और एक है एडवांस मैथ। एडवर्टाइजमेंट मत समझ लेना, शॉर्ट में लिख दिया एडीबी, एडवांस मैथ होता है, ठीक है। एक बार बच्चा पूछ दिया सर एडीबी मतलब एडवर्टाइजमेंट होता है, ठीक है, तो ये आप एडवर्टाइजमेंट मतलब कि मैथ में एडवर्टाइजमेंट कहा रहा है, एडवांस मैंने लिखा है। मैथ में भी शॉर्ट चलता है, धीरे धीरे सीखेंगे, आज तो पहली क्लास है, ठीक है। मैथ को दो भागों में बांटा गया है, एक मैथ क्या है आपका एलिमेंट्री मैथ और दूसरा क्या है आपका एडवांस। किसी भी एग्जाम में सामान्यतः 50% क्वेश्चंस यहां से पूछे जाते हैं और 50% क्वेश्चंस यहां से पूछे जाते हैं। नॉर्मली आप सिलेबस में समझा देता हूं, ठीक है। एलिमेंट्री मैथ का मतलब हो गया सामान्य गणित, जैसे बेसिक मैथ जो पहले बोला आपको, ratio and proportion, percentage, profit and loss, time and work, CI, compound interest, साधारण ब्याज, सिंपल इंटरेस्ट, एज रिलेशन, समझ गए, बोर्ड मास वही बेसिक मैथ में आ गया, इसमें होता है। आ, इसमें क्या होता है, मात्र पांच चैप्टर होते हैं। ध्यान सुन लेना, लिखने की जरूरत नहीं है, सारा आपको पढ़ना ही है। पांच चैप्टर होते हैं। इसमें पहला आता है अलजेब्रा, दूसरा आता है टू डी, टू डी मतलब क्षेत्रफल एरिया, तीसरा आता है वॉल्यूम यानी कि आयतन, चौथा आता है ट्रिगो यानी त्रिकोणमिति, और लास्ट चैप्टर होता है ज्योमेट्री यानी कि ज्यामिति। क्लियर हो गया। अब देखो इसमें अट्ठारह से उन्नीस चैप्टर होते हैं, इसमें मात्र कितने चैप्टर होते हैं, पांच चैप्टर होते हैं। क्लियर है। लेकिन आपको ध्यान रखना है, जितना पढ़ने में आपको इसमें जितना समय लगेगा उससे दो चार पांच सात क्लासेस ज्यादा ही आपको इसमें लगेगा। ये हार्ड होता है। दो मैथ तो दोनों ही हार्ड है, ये भी हार्ड है, ये भी हार्ड है, लेकिन अगर कंपैरिजन देखोगे तो इसके कंपैरिजन में कौन सा मैथ ज्यादा हार्ड है, ये वाला एडवांस मैथ ज्यादा हार्ड है। आप सोचो ना कि उन्नीस चैप्टर को पढ़ने में जितना समय लगेगा उससे दो चार पांच क्लासेज आपको ज्यादा ही किस पढ़ने में लगेगा, एडवांस मैथ पर लगेगा। और एक चीज और ध्यान से लेना, जब तक पूरा मैथ नहीं पढ़ोगे तब तक नौकरी नहीं लगेगी, ये ध्यान रहे। खुल के बोल दिया, पहली क्लास है, कोई छुपाने वाली बात नहीं है। मैथ और इंग्लिश खराब है आपका, हिंदुस्तान में नौकरी की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मैथ जो है ना वो एक्यूरेट पेपर होता है। अगर आपको आपको नहीं आ रहा है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जिस दिन आपको मैथ आ गया ना, पच्चीस में पच्चीस करके जाओगे, एक आध क्वेश्चन गलत हो जाए वो आपकी मिस्टेक होगा वहां पे। क्यों? क्योंकि नहीं इसका सिलेबस फिक्स है, आपको पता है कहाँ कहाँ से पूछेगा। लेकिन जीके जीएस का कोई सिलेबस फिक्स नहीं होता है, कहीं से भी पूछ देगा, करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछ देगा, कोई सिलेबस फिक्स नहीं है। History, geography, polity, physics, chemistry, bio, economics, कितना पढ़ोगे, स्टेट्स जीके अभी ऐड कर दिया है, कोई गारंटी नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि मैं नहीं कर रहा हूं नहीं पढ़ना, उसकी गारंटी नहीं है। लेकिन अगर इसमें आपने एक बार मेहनत कर ली, इसकी क्या है, गारंटी है, श्योरिटी है। आपको इतना तो पता है नहीं कि सिलेबस से ही पूछेगा, आपको इतना तो पता नहीं कि प्रतिशत से क्वेश्चन आने वाला है, आपको इतना तो पता है कि लाभ हानि से क्वेश्चन आने वाला है, तो बस उसको पढ़ लो, क्योंकि इसकी सिलेबस क्या है, फिक्स है। सेम इंग्लिश में भी यही होता है, इंग्लिश में भी ग्रामर और क्या होते हैं, वोकेबलरी होते हैं। एक बार आप उसको पढ़ लेंगे कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो मैथ में दो पार्ट है। अब देखो एक चीज आपको क्लियर कर देता हूं, आपको पढ़ना पूरा है, लेकिन सेट अलग अलग बनाए जाते हैं। सेट जो होते हैं अलग अलग बनाते हैं। कुछ ऐसे भी सेट होते हैं जिसमें देखोगे ना खाली एडवांस मैथ से क्वेश्चन पूछेगा। ध्यान से सुन लेना, अभी एक पेपर देख आया बच्चा डीआरडीओ का, उसमें बेसिक मैथ के आठ से नौ क्वेश्चंस थे जो आप पढ़ोगे लगातार एक महीना। बेसिक मैथ के आठ से नौ क्वेश्चन थे, एडवांस मैथ का एक भी क्वेश्चन नहीं था उसमें। दो चार परसेंटेज का, दो चार प्रॉफिट एंड लॉस का, एज रिलेशन का क्वेश्चन था ही नहीं, मिक्सर का क्वेश्चन था ही नहीं। तो ये पूरा सिलेबस है आपका। अब वो कहता क्या है एसएससी या कोई भी कमीशन कि हम आपको कोई भी चैप्टर से क्वेश्चन पूछ भी सकते हैं, कोई भी चैप्टर से क्वेश्चन छोड़ भी सकते हैं, उसके ऊपर निर्भर करता है। लेकिन आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, आपको पूरा मैथ आना चाहिए, क्योंकि ये तो नहीं जानता ना कि आप तो ये नहीं जानते हैं ना कि भाई कहाँ से क्वेश्चन आएगा आप में, कहाँ से नहीं आएगा। अभी जैसे सिक्स cgl वाला पेपर हुआ था, उसमें एक बच्चे के सेट में लगभग लगभग आप समझ लीजिए सत्रह से अठारह क्वेश्चन एडवांस मैथ से ही था। एलिमेंट्री मैथ के एक क्वेश्चन बेसिक मैथ से था, एलिमेंट्री मैथ के चार पांच क्वेश्चन थे।
ठीक है। कुछ सेट ऐसे बना देंगे जिसमें पूरा एलिमेंट्री मैथ रहेगा, एडवांस मैथ के दो तीन क्वेश्चन रहेंगे, तो वो उसके ऊपर निर्भर करता है। आपको पूरा पढ़ के जाना है, समझ गए, आपको पूरा मैथ आना चाहिए। क्लियर है? तो सबसे पहले अब हम आगे बढ़ते हैं इसमें। सबसे पहले हम आपको बेसिक मैथ पढ़ाएंगे। इस पार्ट का भी नया ऐड किया है <clears throat> बी सी एम, शॉर्ट में बोलते हैं इसको, बेसिक कॉम्पिटिटिव मैथ, ठीक है। इसमें आप ध्यान से सुन लेना, इसके अंतर्गत फाइव चैप्टर्स आते हैं। आपको अगर लिखना है तो लिख सकते हो और नहीं लिखना है तो कोई बात नहीं। इसमें फाइव चैप्टर्स आते हैं अगर पूरा देखोगे तो। पहला होता है problem based on number series, आप सुन लो सिर्फ, ठीक है। रिकॉर्डिंग भी हो रही है, आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप यूट्यूब भी आओगे बहुत जल्द, वो भी आपको मिल जाएगा, एक से दो दिन में आप सारा चीज़ आपको कर देंगे, ठीक है। इसमें होता है प्रॉब्लम बेस्ड ऑन नंबर, पहला नंबर सीरीज है। दूसरा जो होता है इसमें एलसीएम एचसीएफ होता है। तीसरा होता है सर्ड्स एंड इंडाइसेस होता है, और सर्ड्स एंड मतलब करनी एवं घातांक। और चौथा जो होता है होता है दशमलव प्रणाली, डेसिमल सिस्टम। और लास्ट जो होता है उसमें होता है बोर्ड मास। कितने पार्ट आते हैं इसमें? पांच। तभी ना पांच सात क्वेश्चन पूछता है, पांच चैप्टर होते हैं। और पूरे मैथ का सबसे हैवी पार्ट यही है, बीसीएम अपडेट किया गया है। अभी हम जानते होंगे सिलेबस अपडेट हुआ है, चीजें वही है, मैथ ना कभी बदला है ना कभी बदलेगा।